आज मैंने डर्मस्टिक या फिर साहजन की फल्ली भी बोल सकते हैं इसकी आज मैंने रेसिपी बनाई हैं आप नए ग्रेवी वाली रेसिपी खाई होंगी आज मैं इसकी बिर्याणी बनाई हूँ तो यह रेसिपी इन तक जरू देखेगा और चैनल पे नए है तो जरू कीज़ेगा तो यह बिरियानी बहुती बढ़िया बनी थी आप बिरियानी भी बोल सकते बहुती बढ़िया बनी थी इसे आप जरू ट्राइ कीज़ेगा और जो इसके डर्मस्टिक की जो फली है ना मुंगनी की फली भी बोलते है मराठी में तो इसमें ना इतने सारे व लुपन पुहली हमाने तैल के कट कर लिए निकाल दें oh και पयास कयम दाल कर்के लिए कोकर में तेल दाल दाल दिया है प्यास दाल जाल जाल नहीं यह बने तो यहां पर प्यास को मैश हम अच्छे से आप यहां पर जोडि बूहें ह 되고 डाल मैं अगे गे अभी हम लेंगे epic cena स्थ कि यहां पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहां पर देखे सबी चीजे अच्छे से मिक्स हो चुकी है अब इसमें दाल देंगे यह मुंगने की फली डर्मस्टिक दाल देंगे तो यहां पर डाल दिया है अब इसे मिक्स कर देंगे यहां पर दिखिए सभी चीज़ बहुत अच्छे से मिक्स होने के बाद में अब इसमें दाल देंगे मटर के दाने दाल देंगे मैंने फ्रेश वाले मटर लिये है अगर आप फ्रोजन मटर यूज़ करना चाहते तो आप पानी छोड़ेंगे न तब दालना है अभी नहीं डा माल इसके शब्रबूरे तौध नहीं डाल देंगे तो डाल बिखाव यहांपर मिक्स कर देंगे यहांपर देंगे सभी चीज़ अच्छे से मिक्स हो चुकी है यहांपर सभी जिपश होने के बाद में इसे हम दीमियाज पर भूनेंगे श्राआज और γोंग्स्या नहीं त तो इस तरह से खिलाएंगा बच्चे को तो बहुत पसंद आती है रेसिपी आप जरू ट्राइ कीज़ेगा अब यहां पर चावल दाल दिनगे दो गिलास के करीब तो यहां पर चावल दाल दिये है आप यह वाली रेसिपी मटन बिरियानी की तरह भी बना सकते हैं मतलब अख करने के बाद में इसे 2-3 मिट तक अच्छे से भूने घीमियाच पर तो यहां पर चावल बहुत अच्छे से भून चुके है सबजी अभी हो चुके इस इस स्टेज पर हमने पान डाल दिया है और दो गिलास के लिए 3 गिलास भान दाला है तो यहां पर पानी डाल देंगे और यहां पर बोतेचिस से मिक्स कर देंगे, मिक्स करने के बाद में इसमें डाल देंगे, कड़ी बत्ता, कसुरी मेती डाल दिया है, और यहां पर मिक्स कर दिया है, आप इसमें हरा धनिया भी डाल सकते हैं, तो यहां पर देंगे, और यहां पर आधनी बूर डाल देंगे, इसे जो चाफल है ना बित खिले-खिले बनते हैं चिप-चिप होते नहीं हैं और खिले-खिल. नहीं हमारी खिली-खिली घरियादी होती है tumor हमारा रेडि होती है तो यहां पर आधानीबू 8 मिक्स करने के बाद में मिक्स अधा करained यहां पर और यहां पर ऑदगकन लगा दें यहां पर इसे खोल लेंगे तो यहां पर देखिए खोलने के बाद में यहां पर चावल को स्टार कर दिया है और प्लेटिंग भी कर दिया है तो यहां पर देखिए हमारा मुंगने के फली का चावल पुला या फिर वीर्यानी भी बोल सकते तो यहां पर रेडी हो चेका है बह अब तक लिए असला लिए